मान्य सदशगन ये सदन 1975 में देश में आपातकाल इमर्जंसी लगाने के निन्ने की कड़े शब्दों में निन्दा करता है इसके साथ ही हम उन सभी लोगों की संकर्फशक्ते की सराना करते है जिनों ने इमर्जंसी का पुरज़ोग गिरोट किया अबुकू संगर्श किया और भारत के लोगतंद की रक्षा का दायत निभाया भारत के इतियास में 25 जून 1975 के उस दिन को हम हमेशा काले अध्याय के रूप में जाना जाएगा इस दिन तदकालिन प्रधानमंती सिर्मती इंगा गांधी ने देश में इमर्जंसी लगाई और बाबा साब अंबेट कर दारा निर्मित सवीधान पर प्रचन प्रहार किया था भारत की पैजान पूरी दुनिया में लोगतंद की जन्नी के तोर पर है भारत में हमेशा लोगतंदी मुल्यों और वादसवात का समर्दन हुआ हमेशा लोगतंदी मुल्यों की सुरुक्षा की उन्हें हमेशा प्रोसाइद किया गया ऐसे भारत पर सिमती इंगा गांधी दुआरा ताना शाय थोप दी गई भारत के लोगतांतिक मुल्यों को खुचला गया और अभीवेक्ती की आजादी का गला गोटा गया इमरजेंसी के दोरान भारत के नागरिकों के अधिकार नश्ट कर दिये गए नागरिकों से उनकी आजादी छिन दी गई ये वह दोर था जब विपख्षे नेताओं को जेल में बंद कर दिया गया पूरे देश को जेल खाना बना दिया गया तबकि तानाशाई सरकार ने मीडिया पर अनेक पावंद्या लगा दिया गयी थी न्याए पालिका की सतंता पर अंकुष लगा दिया गया था इमर्जेंसी का वो समय हमारे देश के हितियास में अन्याय काल का एक काला खंड था आपातकार इमर्जेंसी लगाने के बाद उस समय कॉंग्रेस सरकार ने कई ऐसे निर्णे किये जिनोंने हमारे सविधान की भावनाओं को पुचलने का काम किया पूर और निर्धेई मेंटेंस अप इंटरनल सेक्रेट्ट्व एक्ट मीशा में बदलाव करके कांग्रेस पाल्टी यह सुनुष्चित किया कि हमारी अदालते मीशा के तर्थ गिरिपता लोगों को न्याय नहीं दे पाए मीडिया को सच लिखने से रोकने के लिए पारलामन्न प्रसिडेंटी ब्रोड़क्शन ऊप पुब्लिकेशन रिफिल एक्ट प्रैस कौनसी रिफिल एक्ट और प्रिवेश्चन अप पुब्लिकेशन ऊप आपमजेक्शनल मेटर एक्ट लाएं गे इस काले खंड में सविधान में 38, 89, 44, 41, 42 सविधान शंचोतन किया गया कॉंग्रेस सरकारदारा किये कि इस शंचोतन का लख्षता सारी शक्तियां एक वेक्ती के पास आ जाए नियाय पालिकापर नियंतनों सविधान के मूझ सिद्धान खत्म किये जा सके ऐसा करके नागरी के अधिकारों का दमन किया गया और लोगतंत के सिद्धानतों पर आगात किया इतना है नहीं तदकाली प्रधान मंति स्री इर्मा गांजी ने कमिटेट व्यूरे केसी और कमिटेट जूडिशरी की बात कई जो उनकी लोगतंती विरोधी रवे का एक लारन है इमर्जेंसी अपने साथी ऐसे असामाजिक और तानाशाई की भावना से भैंकर चुनोतियों को लेकर आई जिसने गरीबी जलित और वंचितों को तबाह कर दिया इमर्जेंसी के दोरान लोगों को कॉंग्रेश सरकारदारा जाबरन थोपी गई अनिवार नस्बंदी का शेरों में हती कर्मन हंडाने के नाम पर मनमानी का और सरकार की कुनितियों का प्रहार जेलना पड़ा ये सदन उन सभी लोगों के परती सवेदना जताना चाहता है 1975 से 1917 काला खंड अपने आप में एक ऐसा काला खंड है जो में सविधान के सिद्धानतों संगिर धाचे और नियाइक सब्दनता के महत को याद दिलाता है ये कालकंड हमें याद दिलाता है कैसे उस समय हम सभी पर हमला किया गया क्योंकि जिनकी रक्षा आउशक है एसे समय में जब आपातकारिम एमर्जेंसी के पचासे वर्ष में हम प्रवेश कर रहे हैं ये अठारवी लोगसवा बाबा साब अमबेटकरदारा निर्मिक सविधान को बनाए रखने इसकी रक्षा करने और इसे सरक्षित रखने की अपनी प्रतिबता को दोराती है हम भारत में लोगतंत के सिधान देश में कानून का शाषन और सक्तियों का विकेंदिकन अशुन रखने के लिए प्रतिबत है हम सविधानी संस्ताओं में भारत के लोगों की आस्ता और उनके अबूत्पूश संगस जिनके कारण इमर्जेंसी का अंत हुआ और एक बार फिर सविधानी साषन की स्ताबनावी उनकी सराना करते हैं 1975 में आज 26 जून के दिनी देश इमर्जेंसी की कूर्श चैयों का सामना करते हुए उठा था 1975 में आज एक दिन कैबिनिट ने इमर्जेंसी का पोस्ट फेक्टो वेक्टि फेक्शन किया था इस्ताना शाई और आसवेधानिक निर्ने पर मौड लगाई थी इसलिए हमारी संस्दिय प्रणाली अंगिनित बलिदानों के बाद मिली दूसरी आजादी के प्रति अपनी प्रतिपत्ता को दोराने के लिए आज के प्रस्ताओ किया जाना आउशक है अब मैं हम ये जानते हैं के हमारी युवापीडी लोगतंत के इस काले अध्याय के बारे में जरूर जानना चाहिए इमरचेंसी के दोरान गेर कानूनी गिर्पदारियां सरकारी प्रतारना के चलते अंगिनित लोगों को यातनाय सहनी पड़ी थी उनके परिवार उनको असमित कश्ट उठाना पड़ा था इमरचेंसी ने भारत के कितने नागरिकों का जीवन तबाह कर दिया था कितने लोगों की मित्यू हो गई थी इमरचेंसी के इस काले खंड में कांग्रेश की तानाशा सरकार के हातों अपनी जान गवाने वाले भारत के ऐसे कर्तेवनिश्ट और देश में प्रेम करने वाले नागरिकों की इसमुति में हम साथ दो मिनिट का मौन रखते हैं अम शांति सभा की कारवाई गुराक दिननाक 27 जून 2024 को राश्टपती के अभी बाशन की समाप्ती के आदे घंटे के प्रशाद के लिए इस्तगीत की जाती हैं कर दो कर दो